जय हिंद दोस्तों, बात करेंगे इस वीडियो में Indus Water Treaty के बारे। नेबरहुड सीरीज हमारी चल रही है सुबह फ्यू मिनट्स में, तो कोई ना कोई एस्पेक्ट हम India का शेयर करेंगे। इस वीडियो में बात करेंगे india pakistan के कंटेक्स्ट में Indus Water Treaty के बारे। Now video आगे बढ़ने से पहले आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि रिसेंट, अभी बस एक हफ्ते पहले की बात है, न्यूज़ में था, करंट अफेयर्स में था, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अंडर एक रूलिंग आई थी, जिस रूलिंग में जो आउटकम था वो पाकिस्तान के लिए काफ़ी फेवरेबल था। बात उसको भी समझेंगे, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का जो फ्रेमवर्क है वो कैसे Indus Water Treaty में एस्टैब्लिश्ड है। मेन मकसद इस वीडियो को बनाने का ये था कि मैं आपको ये बता सकूं कि India और पाकिस्तान के बीच में अगर एकमात्र कोई ऐसा मैकेनिज्म एग्जिस्ट करता है जो कि आज भी बहुत ज़्यादा स्टेबल है और डिस्पाइट the fact कि india pakistan के बीच में कितनी लड़ाइयाँ हुई हैं, वो है ये Indus Water Treaty का मैकेनिज्म। अब इस मैकेनिज्म में you know because it's about the sharing of the river Indus, it's about sharing the waters of river Indus. So definitely as far as you know sharing the waters is concerned, there can be some dispute between India and Pakistan. वो डिस्प्यूट्स रिजॉल्व कैसे हो सकती हैं within the broader framework of Indus Water Treaty, उसके बारे में यहाँ पे समझेंगे क्विकली इस वीडियो में। Now about first of all, अगर मैं इस Indus Water Treaty के बारे में आपको बताऊं, इंडस रिवर बेसिन की बात करें तो इसमें सिक्स रिवर्स आ जाते हैं। वी ऑल नो इंडस और उसके पांच ट्रिब्यूटरीज, झेलम, चनाब, रावी, ब्यास, सतलज। अब आपको ये भी पता है कि जो झेलम और चनाब हैं वो पाकिस्तान के साइड पे फ्लो करते हैं, और अगर हम रावी, ब्यास और सतलज की बात करें वो India के साइड में फ्लो करते हैं। इन रावी, ब्यास और सतलज को इनफैक्ट ईस्ट फ्लोइंग ट्रिब्यूटरीज भी कहा जाता है ऑफ the river Indus, और झेलम, इंडस और चनाब की बात करें इसको वेस्ट फ्लोइंग ट्रिब्यूटरीज कहा जाता है। Now apart from dividing the India and Pakistan, you know as you know geographically अगर हम बात करें, partition line after 1947 Indus river system का भी बंटवारा होता है। देखिए दोनों ही साइड्स India और Pakistan, they were very you know like reliant upon the Indus river basin. आज़ादी के बाद पाकिस्तान ने कहा कि इंडस रिवर का जो पानी है वो हम भी हम हमको भी चाहिए। uh, तो भारत सरकार ने उस वक्त ये कहा कि यदि आप हमको कोई साल की फीस दे सकते हैं, uh, वो काफ़ी मोटी फीस थी उस ज़माने में, तो हम आपको इंडस का जो पानी है वो आपको डेफिनेटली शेयर करके देंगे, आपको एलोकेट करेंगे। लेकिन आ, पाकिस्तान को ये ऐसा you know like rent देना, पैसे देना और इंडस के पानी को शेयर करना, वो ये सब उनको ये तौर तरीका बिल्कुल मंजूर नहीं था। एंड देयरफॉर ये बात इतने साल तक आगे बढ़ती रहती है। 1960 में जाके वर्ल्ड बैंक बीच में यहाँ पे मीडिएट करते हैं और वर्ल्ड बैंक कहते हैं कि चलो मैं काम करता हूँ, यहाँ पे एक Treaty बनाई जाती है Indus Water Treaty के कैसे आप फेयरली और इक्विटेबली जो रिवर्स हैं ऑफ the Indus उसको कैसे आप एलोकेट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैप बना हुआ है river Indus and its tributaries. बहुत बेसिक चीजें हैं, खास करके जो अभी एस्पिरेंट्स 2024 में अपना पहला अटेम्प्ट देने वाले हैं, जो नए बच्चे हैं, 2024 और 2025 में अपना अटेम्प्ट देने वाले हैं, वो ये वीडियो को ज़्यादा गौर से सुने, बिकॉज ये बहुत बेसिक बातें हैं। हम बेसिक बेसिक चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं India के नेबरहुड में। अब india pakistan के कंटेक्स्ट में तो बहुत सारी बातें आ जाती हैं, वो तो अनगिनत है, लेकिन एक वीडियो के माध्यम से डेफिनेटली वो सारी बातें हम नहीं शेयर कर सकते हैं। और होलिस्टिक और, और ब्रॉडर पर्सपेक्टिव जो है india pakistan के कंटेक्स्ट का, वो हमारे पेड कोर्स में भी रहता है जनरल स्टडीज़ का। बहरहाल अब इसके चलते आगे इसको समझे कि बात 1960 तक पहुंचती है। 1950s और 1950s का जो डेकेड है, वर्ल्ड बैंक कोशिश करता है कि कैसे वर्ल्ड बैंक की प्रेजेंस के थ्रू, बिकॉज india pakistan के बीच में ऑलरेडी आपको पता है कि काफ़ी कंफ्लिक्ट्स हो रहे थे। पहली लड़ाई india pakistan के बीच में 1947 1948 में हुआ था, just two and half months after India got independence. So therefore किसी समझदार इंसान को बीच में बैठना बहुत जरूरी था। वर्ल्ड बैंक ने कहा कि हाँ चलो मैं वॉलंटियर करूंगा कि आपके बीच में जो वाटर शेयरिंग dispute है कैसे इसको रिजॉल्व किया जा सकता है। तो लगभग 10 साल लगे, 1950s में ये नेगोशिएशन शुरू होती है, 10 साल लगे, 1960 में जाके ये Indus water treaty agreement sign होता है। हमारे प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू और उनके पाकिस्तान के जो राष्ट्रपति थे अयूब खान, उनके बीच में अग्रीमेंट साइन किया जाता है। और टचवुड आज तक, देखिए आज 2023 हो चुका है, आज तक चलो हमारे डिस्प्यूट्स हैं पाकिस्तान के साथ, बहुत गंभीर डिस्प्यूट्स हैं, आ, हम एक न्यूक्लियर आर्म नेबरहुड में रहते हैं, लेकिन ये एक ऐसा एकमात्र फ्रेमवर्क है, ऐसा तो कभी यू नो फ्रेमवर्क कई कोई भी दो एनिमीज नेशंस के बीच में नहीं बना होगा। आप इसराइल पैलेस्टीन की बात कर लो, रशिया यूक्रेन की बात कर लो, जितने भी झगड़े हो, ये इकलौता एक ऐसा अग्रीमेंट है which has stood you know the patience of time, which has stood the test of time. And ये एक यू नो जीता जागता एग्जाम्पल है कि कैसे दो एनिमी नेशंस के बीच में अगर शेयरिंग ऑफ वाटर्स की बात आती है, कैसे peacefully within this framework of Indus water treaty वो एक बहुत फेयर तरीके से और इक्विटेबल तरीके से इक्विटेबल तरीके से पानी जो है वो एलोकेट किया जा रहा है India और पाकिस्तान को। So this is this is an example of peaceful coexistence which exists despite the troubled relationship between the two countries. World Bank as a third party played a, played a very important role. Uh, September 19, 1960 वो डेट थी जब प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट अयूब खान के बीच में ये अग्रीमेंट साइन किया गया था। तब से इसको ब्राइट स्पॉट माना जाता है। तीन वेस्टर्न रिवर्स यानी कि इंडस, झेलम और Chenab, they went to Pakistan. तीन ईस्टर्न रिवर्स, बिकॉज अगर हम मैप में देखेंगे, ज्योग्राफिकली देखेंगे, तो जो आज जो हमारा पंजाब है, इंडियन स्टेट ऑफ पंजाब है, that is towards the east of Pakistan. तो तीन eastern rivers Sutlej, Ravi, Beas, they were given to India. तो यानी कि इंडस, झेलम और चिनाब का जो पानी जा रहा है पूरा अनरिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड और अनलिमिटेड राइट पाकिस्तान के पास होगा ओवर द वेस्टर्न रिवर्स, और अनरिस्ट्रिक्टेड और अनलिमिटेड राइट India के पास होगा over the three eastern rivers. यहां तक बात समझ आई? चलो ठीक है।
Okay, so India is allowed to employ some agriculture uses under the Annexure C of IWT. यानी कि मैं आपको कहना ये चाह रहा हूं कि चलो ठीक है, हम ये तीन जो ईस्टर्न रिवर्स हैं अनलिमिटेड यू नो पानी इसका India ले सकता है, एंजॉय कर सकता है, लेकिन क्या इसका मतलब सर ये है कि जो वेस्टर्न रिवर्स है, इंडस है, झेलम है, चिनाब है, क्या इसका पानी India नहीं ले सकता है? सर ले सकता है, फॉर सर्टन पर्पसेस India इसका पानी ले सकता है जब तक, so for example India is allowed to run, India is allowed to build the run of river hydro power projects. यानी कि जब तक भारत वेस्टर्न जो रिवर्स हैं, इंडस, झेलम, चिनाब, उनका लाइव स्टोरेज नहीं करता है, यानी कि run of the river hydro power projects के लिए उनका पानी, झेलम का पानी, चेनाब का पानी, इंडस का पानी अगर यूटिलाइज भारत कर रहा है for the run of the river hydro power projects, live storage या लाइव कैप्चर वेस्टर्न ट्रिब्यूटरीज का भारत नहीं कर रहा है, तो ये बिल्कुल जायज बात है। ये बात annexure D of Indus water treaty में कही गई है। न्यूज में ना आपने सुना होगा किशन गंगा के बारे, ठीक है, किशन गंगा डैम के बारे सुना होगा आपने, आपने रातले डैम के बारे सुना होगा। पता है क्या, किशन गंगा, किशन गंगा आता आपका झेलम पे, रातले डैम आता आपका चिनाब पे। पाकिस्तान खैर बहुत एडमेंट है कश्मीर को लेके। पाकिस्तान का यह कहना है कि जो किशन गंगा जो झेलम पे बन रहा है और रातले जो कि चिनाब पे बना है, ये भारत ने Indus Water Treaty के प्रोविजंस को वायलेट करके बनाया है, जबकि ये बात सही नहीं है। मैंने आपको भी बताया कि Indus Water Treaty का जो कानून है, जो फ्रेमवर्क है, उसके ढांचे में लिखा हुआ है कि अगर हम चाहें तो for the run of the river projects के लिए वो पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। नाउ अब क्या इसका मतलब ये है कि क्या भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई Dispute Resolution Mechanism नहीं है within the Indus Water Treaty? चलो, पाकिस्तान को प्रॉब्लम है कि जी India ने यहाँ पे डैम बनाया, किशन गंगा बनाया, रातले बनाया, तो नहीं सर, एक Dispute Resolution Mechanism भी है। यदि भारत को या पाकिस्तान को कोई भी डाउट है, यदि पाकिस्तान को लगता है कि भारत ने उनका हक छीन लिया है, कि भारत ने जो पानी यानी कि जो वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स हैं उसका एलोकेशन भारत ले रहा है या भारत उसका पानी यूटिलाइज कर रहा है, Pakistan has every right, Pakistan has every right to raise this concern, India has every right to raise a concern. अगर पाकिस्तान ईस्टर्न फ्लोइंग ट्रिब्यूटरीज का पानी अगर अपने अगर इस्तेमाल कर रहा है, यूज कर रहा है, यूटिलाइज कर रहा है, तो यहां पे आपको बात समझनी जरूरी है कि within the Indus Water Treaty एक three step Dispute Resolution Mechanism है। ठीक है, देखो पहला क्या है, पहला जो यानी कि मेरे को मेरे को Dispute है पाकिस्तान के साथ, तो पहला मैं क्या कर सकता हूं, पहला तो ये है कि we can both the both sides they can address the issues at the permanent commission. तो एक परमानेंट इंडस कमीशन बनाई गई है। परमानेंट इंडस कमीशन में इंडस कमिश्नर्स होते हैं, परमानेंट इंडस कमिश्नर्स होते हैं, एक भारत की तरफ से, एक पाकिस्तान की तरफ से। साल में ना दो बार मीटिंग होती है permanent Indus commission, permanent Indus commissioners की साल में दो बार मीटिंग होती है।
ठीक है कि भाई आपके जो भी मुद्दे हैं, जो भी इश्यूज हैं, आप यहाँ पे बैठ के रिजॉल्व कर सकते हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं यहाँ पे बैठ के सॉल्व किए जाएंगे। यदि यहाँ पे संतुष्टि नहीं मिलती है किसी भी साइड को, पाकिस्तान को या इंडिया को, फिर नेक्स्ट स्टेप क्या है कि नहीं सर हमको यहाँ पे नहीं संतुष्टि मिली है, नेक्स्ट स्टेप क्या है, हम वर्ल्ड बैंक के पास जा सकते हैं। वर्ल्ड बैंक को कहेंगे कि वर्ल्ड बैंक आप एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को अपॉइंट करें जो कि हमारा यहाँ पे समाधान कर सके, सोल्यूशन निकाल सके। यदि फिर भी आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो तीसरा स्टेप क्या है? तीसरा स्टेप यह है कि आप कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास जा सकते हैं। अब ये कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास पाकिस्तान गया, लेकिन यहां पे कैच आता है, वो आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, वीडियो एंड तक जरूर सुनना। Permanent Indus commission bilateral commission है जहां पे ऑफिशियल्स india pakistan दोनों में से आते हैं। 2022 में कमीशन दो बार मिला था, मार्च और मई में, ठीक है, यानी कि साल में दो बारी मीटिंग होती है ये परमानेंट इंडस कमिश्नर्स की। Now provisions of the IWT, around 33 million acre feet water of the eastern rivers Sutlej, Beas and Ravi, ये अनरिस्ट्रिक्टेड यूज के लिए भारत को एलोकेट किया गया है। और 135 million acre feet of western rivers ये अनरिस्ट्रिक्टेड यूज के लिए पाकिस्तान को एलोकेट किया गया है। ठीक है, Differences क्या आते हैं, ऑब्जेक्शंस क्या रेस की हैं पाकिस्तान ने? एक तो किशन गंगा के बारे, किशन गंगा और रातले दोनों हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, लोकेटेड ऑन द ट्रिब्यूटरीज, यानी कि किशन गंगा जो कि झेलम की ट्रिब्यूटरी है और रातले जो कि चनाब की ट्रिब्यूटरी है। ठीक है, अब यहां पे देखिए India as per the article 3 and 7 of the Indus Water Treaty, India is permitted to construct the hydroelectric projects, जिसको मैं run of the river projects कहता हूं, जब तक जब तक भारत इन पा, इसका पानी, झेलम का, चनाब का पानी लाइव कैप्चर नहीं कर रहा है। ठीक है, तो भारत ने कहा है कि हम तो लाइव कैप्चर कर ही नहीं रहे इस पानी को, हम तो यहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, run of the river projects बना रहे हैं, जो कि हमको Indus Water Treaty में चीज अलाउड करी गई है। ठीक है, अगेन यहाँ पे हम मैप देख सकते हैं। नाउ अब लेसन क्या है ट्रीटी में से? लेसन ट्रीटी का ये है कि देखो जितनी मर्जी टेंशन है, जितनी मर्जी कंफ्लिक्ट है, कुछ भी हो, ये एक फ्रेमवर्क बनाया गया है जहां पे दोनों india pakistan कोऑपरेट कर सकते हैं। पाकिस्तान का क्या ऑब्जेक्शन है? पाकिस्तान का ये कहना है कि ये जो डैम बनाया है आपने किशन गंगा, इसकी हाइट बहुत ज्यादा है। <clears throat> चलो टेक्निकल स्पेसिफिक, जो टेक्निकल आपको डाउट्स हैं, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की जहां पे बात आती है उसके ऊपर वर्क अपॉन किया जा सकता है, वो कोई ऐसी बात नहीं है। बट पाकिस्तान ने अननेसेसरीली इस मुद्दे को बहुत रेस कर दिया है, बात का बतंगड़ बना दिया है। ये वैसे बहुत असरदार है Indus Water Treaty का जो फ्रेमवर्क है, this is considered as one of the oldest and most effective examples of the water arrangement. ठीक है, इनफैक्ट uh, अभी रिसेंटली न्यूज में क्या था वो आपको मैं बताना चाहता हूं, और ये हमने अपने करंट अफेयर्स में भी डिस्कस किया था, डिटेल में डिस्कस किया था, जो हमारा पेड कोर्स है करंट अफेयर्स का।
Permanent court of arbitration, पीछे जाके देखो वीडियो में आपको मैंने बताया कि three step dispute resolution mechanism है। पहला है कि आप इंडस कमिश्नर्स को बिठाएंगे, जो कि परमानेंट इंडस कमीशन के जो कमिश्नर्स हैं उनके साथ बातचीत करेंगे। अगर आपका Dispute है, कुछ भी है, किसी भी साइड को Dispute हो, पाकिस्तान को या इंडिया को हो, वहां पे नहीं बात बनती है, तब आप वर्ल्ड बैंक के पास जाएंगे, वर्ल्ड बैंक को कहेंगे कि न्यूट्रल एक्सपर्ट अपॉइंट करें, वहां पे भी संतुष्टि नहीं है तो आप कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास जाएंगे। अब हुआ क्या कि पाकिस्तान कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास गया, जबकि पाकिस्तान का क्या बनता था, पाकिस्तान का बनता था कि वो वर्ल्ड बैंक के पास जाता। देखो अगर आपका इंडस कमिश्नर लेवल पे नहीं मुद्दा रिजॉल्व हुआ, आपको वर्ल्ड बैंक के पास जाके कहना चाहिए था कि एक न्यूट्रल एक्सपर्ट अपॉइंट करके हमारा समाधान कराओ। पाकिस्तान ने क्या किया, सीधा परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास गया। अब परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने भारत ने जाने के लिए मना कर दिया। भारत ने कहा कि हम अपने साइड से कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं देंगे, because dispute mechanism ये कहता है कि वर्ल्ड बैंक भी एक न्यूट्रल एक्सपर्ट अपॉइंट कर सकता है अगर आपको Dispute है और उसका समाधान करा सकता है। तो भारत ने कहा कि हम कोई रिप्रेजेंटेशन कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में नहीं देंगे, और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने जो फैसला सुनाया, क्योंकि पाकिस्तान ने रिप्रेजेंटेशन दिया, इंडिया ने रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया, तो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने फैसला जो था वो पाकिस्तान के हित में सुनाया। इससे भारत को प्रॉब्लम हुई। वर्ल्ड बैंक मीडिएटर रह चुका है दोनों देशों के बीच में as far as the Indus water is concerned right from the 1950s। लेकिन अब अगेन ऑप्शन तो था पाकिस्तान के पास कि वो कहता वर्ल्ड बैंक को कि भाई हमको प्रॉब्लम आ रही है, इंडस कमीशन लेवल पे इशू नहीं रिजॉल्व हो रहा, आप न्यूट्रल एक्सपर्ट क्यों नहीं अपॉइंट करते हैं। तो उन्होंने कहा कि चलो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन अपॉइंट करते हैं। वर्ल्ड बैंक ने क्लैरिफाई किया, भारत ने वर्ल्ड बैंक को कहा कि आपने कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के लिए मंजूरी दी ही क्यों, आप न्यूट्रल एक्सपर्ट के लिए क्यों नहीं माने। वर्ल्ड बैंक ने क्लैरिफाई किया कि देखो that it is not empowered to determine के priority of one procedure of the other procedure. World Bank ने भी यहां पे गेम खेली। वर्ल्ड बैंक ने कहा कि देखो अब ये बात ठीक है कि Indus Water Treaty में थ्री स्टेप रेजोल्यूशन Mechanism दिया गया है, Dispute Resolution Mechanism, लेकिन वर्ल्ड बैंक ने बोला कि कौन सा स्टेप पहले आएगा कौन सा स्टेप बाद में आएगा उसके ऊपर हम कुछ नहीं कह सकते हैं। यानी कि वर्ल्ड बैंक ने यह बोला कि अगर पाकिस्तान ने न्यूट्रल एक्सपर्ट वाला ऑप्शन अवेल ना करते हुए सीधा कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का ऑप्शन अवेल किया है तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। Now, India has opposed the constitution of the Court of Arbitration, claiming that this is contradicting. Okay, Court of Arbitration within the provisions of Indus Water Treaty mein hai, but that is the last, that is, you know, that is the last step, that is the third step. You haven't availed the second step. India saying to Pakistan, okay, Court of Arbitration के पास जाने को हम मना ना करते, लेकिन आप एक न्यूट्रल एक्सपर्ट तो अपॉइंट करवाते हैं वर्ल्ड बैंक के द्वारा, आप तो सीधा ही लास्ट स्टेप पे चले गए हैं। भारत का ये कंसर्न था कि देखिए ये जो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जो पाकिस्तान ने अपना केस सामने रखा है तो ये प्रॉपरली कॉन्स्टिट्यूटेड नहीं है as per the provisions of the treaty, और एज अ रिजल्ट भारत ने भी कोई आर्बिट्रेटर्स अपॉइंट ही नहीं करे थे, भारत ने भी अपने साइड से कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं अपॉइंट किया था अपना केस आगे रखने के लिए।
सो दोस्तों, और विस्तार में और डिटेल में ऐसे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट topics, ना कि केवल आईआर के बट इंटरनल सिक्योरिटी के, साइंस के, एनवायरनमेंट के, ज्योग्राफी के, हिस्ट्री के, सोशल इश्यूज के, एथिक्स के, खूब सारे ऐसे और topics डिटेल में हम अपने जनरल स्टडीज के पेड कोर्स में डिस्कस करते हैं। आ, ये हमारा जनरल स्टडीज का पेड कोर्स है, मेंटरशिप कोर्स है, जहां पे आपको इन तमाम वीडियो लेक्चर्स, कंटेंट लेक्चर्स, पीडीएफ्स के अलावा खूब सारे टेस्ट्स भी मिलेंगे करने के लिए, चाहे वो एमसीक्यूज की बात हो या चाहे वो मींस आंसर राइटिंग की बात हो। वीडियो सॉल्यूशंस मिलेंगे आपको, डिटेल यहाँ पे फीडबैक मिलेगा आपको, यहाँ पे मेंटरशिप मिलेगी, लाइव डाउट सेशंस होंगे, तो बहुत मजा आने वाला है दोस्तों। इसका ऑलरेडी थर्ड डे शुरू हो चुका है। हमने जनरल स्टडीज का बैच फाइव लॉन्च किया है, ये लाइव बैच है, तो डेली दोपहर को तीन से पांच क्लास रहती है। तो ये बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स इस कोर्स का फायदा उठा रहे हैं, आप पीछे ना रह जाएं। तो दोस्तों यहाँ पे ये टोल फ्री नंबर है, कॉल करके इस कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन लीजिए और ज्वाइन करें। मिलते हैं फिर बहुत जल्द। Thank you so much and take care.